ये एपिसोड भी स्टार्ट होता है बिल्कुल उसी सीन से जहां पर लुओ फेंग और उसकी पूरी टीम एक माउंटेन में छुपे होते हैं उस मॉन्स्टर से बचने के लिए। लीडर होंग, वॉरियर लीशन और लुओ फेंग कल्टीवेशन कर रहे होते हैं, जबकि टाइनानी और ओगियो यहाँ पर नजर रख रहे होते हैं कि अगर वो मॉन्स्टर इस माउंटेन पर अटैक करके हमें मारने की कोशिश करे तो हम उसका सामना कर पाए। वो मॉन्स्टर बार बार इनके ऊपर से गुजर रहा होता है और देख रहा होता है कि क्या यहाँ पर कोई रास्ता है जिससे वो इन पर अटैक कर पाए। उसके वहां से गुजरने की वजह से हम देखते हैं कि लीडर होंग का ध्यान भी भटक जाता है, क्योंकि एक पल के लिए उन्हें भी लगा था जैसे कि वो मॉन्स्टर यहाँ पर आ रहा है, लेकिन उस मॉन्स्टर को इस माउंटेन के अंदर आने का कोई भी रास्ता नहीं मिलता, इसीलिए वो उस माउंटेन के ऊपर फ्लाई करता रहता है। लुओ फेंग और वॉरियर लीशन ध्यान लगाकर कल्टीवेशन कर रहे होते हैं और फिर ऐसे ही देखते देखते सारी रात गुजर जाती है और फिर दिन हो जाता है। सूरज की रोशनी लुओ फेंग के ऊपर पड़ती है और इसी के साथ हम देखते हैं कि लुओ फेंग ने अपनी कल्टीवेशन कंप्लीट कर ली होती है, यानी कि उसने पल्स सीलिंग टेक्निक को मास्टर कर लिया है। और दिन के उजाले को देखते हुए लुओ फेंग कहता है, ये तो परफेक्ट टाइमिंग है। इसके बाद वो वॉरियर लीशन के पास जाता है और उनसे पूछता है, सेकंड ब्रदर अब आपकी इंजरी कैसी है? जिस पर वॉरियर लीशन खड़े होते हुए और स्ट्रेचिंग करते हुए कहते हैं, ऑलमोस्ट हील हो चुकी है। तो लुओ फेंग उनसे कहता है, ठीक है, अब मैं उस मॉन्स्टर से सेकंड ब्रदर की इस चोट का बदला लूंगा। ये कहते हुए लुओ फेंग और बाकी सभी माउंटेन से बाहर आ जाते हैं और उस मॉन्स्टर का सामना करने के लिए रेडी हो जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि उस मॉन्स्टर को भी मालूम हो जाता है, वो भी इन सबको देख लेता है कि ये लोग तो माउंटेन से बाहर आ चुके हैं, इसलिए वो बड़ी ही तेजी के साथ अपनी पावर्स को रिलीज करते हुए उनके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगता है। वहीं दूसरी तरफ लुओ फेंग टाइनानी और ओगियो को अपना एक प्लान समझाता है और उसे कहता है, तुम लोग समझ गए? जिस पर वो दोनों कहते हैं समझ गए। अब इसके बाद लुओ फेंग अपनी हेवनली फॉरबिडन शटल के ऊपर फ्लाई करता हुआ सीधा उस मॉन्स्टर की तरफ बड़ी तेजी के साथ आसमान की तरफ बढ़ने लगता है। वो मॉन्स्टर भी बड़े ही गुस्से में और तेजी के साथ रोर करते हुए लुओ फेंग के ऊपर अटैक करने के लिए नीचे आ रहा होता है। लीडर होंग और वॉरियर लीशन ये देखकर परेशान हो रहे होते हैं, जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लुओ फेंग और वो मॉन्स्टर बहुत ही ज्यादा तेजी के साथ एक दूसरे की तरफ बढ़ रहे होते हैं। अब जैसे ही फेंग उस मॉन्स्टर के करीब पहुंचने वाला होता है तो वो अपनी पल्स सीलिंग टेक्निक को एक्टिवेट कर देता है। फेंग की यह टेक्निक उस मॉन्स्टर के माइंड के ऊपर इफेक्ट करती है, जिसकी वजह से उस मॉन्स्टर का माइंड वहां पर पूरी तरह से ब्लैंक हो जाता है और उसकी सारी एनर्जी और पावर भी खत्म हो जाती है। ये देखकर फेंग भी जल्दी से टाइनानी और ओगियो से कहता है, आगे बढ़ो। ओगियो अपनी फुल पावर को यूज करते हुए स्मॉल फ्लाइंग नाइफ के साथ उस मॉन्स्टर के ऊपर हमला करता है। उसके इस अटैक की वजह से वो मॉन्स्टर वहां पर बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। इसकी वजह से वो मॉन्स्टर भी अब होश में आ चुका था। इससे पहले कि वो मॉन्स्टर होश में आकर वहां पर कुछ भी कर पाता, तभी दूसरी तरफ से टाइनानी भी वहां पर आ जाता है और वो अपनी स्वॉर्ड के साथ एक बहुत ही ज्यादा जबरदस्त स्लैश उसके ऊपर लगाता है और साथ ही दूसरी तरफ से ओगियो स्मॉल फ्लाइंग नाइफ को यूज करते हुए फिर से उसके ऊपर अटैक करता है। इन दोनों के इस कंबाइन अटैक की वजह से वहां पर एक जबरदस्त ब्लास्ट होता है और इसी के साथ वो मॉन्स्टर यहाँ पर जान से मारा जाता है। ये देखकर वॉरियर लीशन काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं और कहते हैं, बहुत अच्छे। लीडर होंग वॉरियर लीशन को बताते हैं, थर्ड ब्रदर ने अभी अभी जो स्पिरिचुअल अटैक उस मॉन्स्टर के ऊपर किया वो उनकी न्यू टेक्निक है। वॉरियर लीशन खुश होते हुए कहते हैं, थर्ड ब्रदर आपकी प्रोग्रेस तो रिमार्केबल है, एज ए एल्डर ब्रदर मैं भी हार नहीं सकता। तो फिर चलो अब इमीडिएटली थंडर विंड वैली की तरफ चलते हैं। मेरी बॉडी अभी अभी रिकवर हुई है और लकीली मैं अपनी बॉडी को स्ट्रेच भी कर पा रहा हूँ। अब इसके बाद ये पूरी टीम फ्लाई करते हुए तेजी से थंडर विंड वैली की तरफ जाने लगते हैं। जैसे ये लोग थंडर विंड वैली में पहुंचते हैं तो वहां पर तूफानी हवाएं चल रही होती हैं और इनके लिए तेजी के साथ यहाँ पर फ्लाई कर पाना मुश्किल हो रहा था, जिसे देखते हुए लुओ फेंग कहता है, ये इस लीटिंग वर्ल्ड में सबसे ज्यादा डेंजरस जगह है।
यूं ही थोड़ी देर फ्लाई करने के बाद वो लोग थंडर विंड वैली में पहुंच जाते हैं और फिर इस जगह को स्कैन करके इसके मौसम के बारे में और यहाँ की सूरत हाल के बारे में चेक करने लगते हैं, जिस पर इन्हें मालूम होता है कि यहाँ की विंड स्पीड, एयर डेंसिटी और एयर प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है, हद से भी ज़्यादा। ये देखकर फैंग चौंकते हुए कहता है, क्या? लीडर होंग भी उसे देखते हुए कहते हैं, यहाँ की हवा का प्रेशर तो हमारी अर्थ से बहुत ही ज्यादा है। इस विंड प्रेशर के अंदर जिसमें हम अभी हैं, अगर यहाँ पर कोई नॉर्मल ह्यूमन होता तो उसकी तो बॉडी पूरी तरह से क्रश हो जाती। अभी हम पूरी तरह से इस वैली के अंदर भी नहीं गए, फिर भी यहाँ पर इतना ज्यादा प्रेशर है। मुझे डर है कि अगर हम यहाँ पर इसके कोर एरिया के अंदर जाते हैं तो वहाँ का विंड प्रेशर तो इतना ज्यादा होगा कि यूनिवर्स लेवल के वॉरियर के लिए भी वहाँ पर खड़े हो पाना मुश्किल होगा। तभी वो बाता वहाँ पर आ जाती है और उनसे कहती है, हवा के प्रेशर का सामना करने से पहले ये सोचिए कि यहाँ पर जो दूसरी टीम्स आई हुई हैं उनके साथ कैसे निपटना है, क्योंकि वो लोग आपके कॉम्पिटिटर्स हैं और अगर उन्होंने आपको देख लिया तो वो यहाँ से आपको बच के नहीं जाने देंगे। और फिर वो यहाँ पर एक स्क्रीन को लाते हुए इस पूरे एरिया को स्कैन करके दिखाती है कि यहाँ पर कितनी ज्यादा टीम्स आई हुई हैं, जिसमें टोटल 292 वॉरियर्स शो हो रहे होते हैं और ये सभी अलग अलग एसोसिएशंस में से यहाँ पर आए हैं। वॉरियर लीशन उसे देखते हुए कहते हैं, इतने सारे वॉरियर्स। ये सभी लोग यहाँ इतने सारे वॉरियर्स को देखकर सोच में पड़ जाते हैं। तभी वो बाता इनसे कहती है, यहाँ थंडर विंड वैली में हिलियोंगशन किंगडम की फाइव मेजर ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर्स आए हुए हैं। ये सभी यूजुअली हार्ड सिचुएशंस में टीम की फॉर्म में आगे बढ़ते हैं और ये लोग अपने सामने आने वाले को नहीं छोड़ते। जिस पर लीडर होंग कहते हैं, ये हिलियोंगशन किंगडम की टीम एक्चुअली आई कहाँ से है? इनकी तादाद तो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से कहीं ज्यादा है। जिस पर वो बाता उन्हें बताती है, हिलियोंगशन किंगडम की ये टीम पूरे किंगडम में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है। इनकी एबिलिटीज बेहू हॉल और बाकी जितनी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनसे कहीं ज्यादा है। स्पेशली हिलियोंगशन किंगडम टीम को रॉयल फैमिली से सपोर्ट भी हासिल है, जिस वजह से इनकी पावर और भी ज्यादा बढ़ जाती है। वो बाता की ये बात सुनकर ये सभी यहाँ पर सोच में पड़ जाते हैं कि तभी वॉरियर लीशन को वहाँ पर कोई नजर आता है, इसलिए वो बड़े ही गौर के साथ अपने आर्मर की हेल्प से उसे देखने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये है कौन। वो उसे देख ही रहे होते हैं कि तभी वो बाता को भी ये मालूम हो जाता है और वो बाता उसे देखते हुए कहती है, इनके आर्मर्स को देखते हुए मैं ये बता सकती हूँ कि ये हिलियोंगशन किंगडम की टीम में से है। और फिर वो बड़े ही गौर के साथ उसे देखते हुए कहती है, हाँ ये वही है। वो लोग नाइन्थ प्रिंसेस की तरह बहुत ही ज्यादा एरोगेंट और रेसिस्ट हैं। तुम लोगों के लिए बेहतर यही होगा कि तुम इनके साथ किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक ना रखना। लुओ फैंग भी दूर खड़ा अपने आर्मर की हेल्प से उस टीम को देख रहा होता है कि तभी वहां पर उस टीम के मेंबर्स अपने लीडर को बुला लेते हैं, जिसे देखते हुए फैंग कहता है, इन लोगों ने अपने लीडर को भी बुला लिया। वो टीम मेंबर्स अपने लीडर को लुओ फैंग और उसकी टीम के बारे में बताते हैं और जैसे ही वो लीडर इनकी टीम की तरफ देखता है तो लुओ फैंग चौंक जाता है और कहता है, चलो जल्दी से यहाँ से निकलो। लुओ फैंग और उसकी पूरी टीम बड़ी तेजी के साथ यहाँ से दूसरी तरफ निकल जाती है। अब वो लोग यहाँ पर तेज तूफान और हाई विंड प्रेशर के अंदर फ्लाई करते हुए जा रहे होते हैं कि तभी लुओ फैंग सोचता है, मुझे थंडर विंड वैली के और अंदर जाने के लिए सेफेस्ट रूट की प्लानिंग करनी होगी, अदरवाइज यहाँ पर ऐसे ही आगे बढ़ना बहुत ज्यादा खतरनाक है।
इसके बाद लुओ फैंग यहाँ पर फ्लाई करते साथ साथ ध्यान लगाकर देखने लगता है कि यहाँ ऐसी कौन सी सेफ प्लेस है जहाँ पर रुककर मैं ये प्लानिंग कर सकता हूँ। थोड़ी देर तक इस जगह को ऑब्जर्व करने के बाद लुओ फैंग को एक साइड पर महसूस होता है कि जैसे कि यहाँ पर कोई सेफ प्लेस है। वो उस जगह को देखते हुए अपने एक्सपीरियंस से कहता है, उस जगह से हवा का साउंड आ रहा है, ऐसा लगता है कि वहाँ पर एक रास्ता है, तभी तो वहाँ पर हवा आ जा रही है। इसलिए वो उस जगह की तरफ फ्लाई करते हुए जाने लगता है और उसे वहाँ पर वो रास्ता भी नजर आ जाता है। वो उसे देखते हुए अपनी पूरी टीम से कहता है, वो देखो सामने माउंटेन में एक रास्ता है, हम उस जगह से माउंटेन के अंदर इंटर हो सकते हैं। इस रास्ते को यूज करते हुए हम अपने ट्रैक्स को छुपा सकते हैं, यानी कि कोई हमारा पीछा नहीं कर पाएगा। सभी मेरे पीछे आओ। ये कहते हुए फैंग उन सभी को उस माउंटेन के अंदर ले जाने लगता है। इसी के साथ सीन चेंज हो जाता है और हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है सीनियर मिंग यू को। वो यहाँ पर इन सारी टीम्स को देख रहे होते हैं कि ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं। वहाँ की सिचुएशन को देखते हुए सीनियर मिंग यू भी समझ जाते हैं कि वहाँ का माहौल काफी ज्यादा गर्म है और अगर कहीं दूसरी टीम्स ने फैंग जियाओ स्टोन्स को लेने के लिए एक दूसरे के साथ फाइट करना शुरू कर दिया तो फिर तो वह जगह बैटल फील्ड बन जाएगी, जो कि दूसरे छोटे वॉरियर्स के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगी। फिर इसके बाद वो वहाँ पर लुओ फैंग और उसकी टीम को ढूंढने लगते हैं। थोड़ी देर तक ढूंढने पर उन्हें वो मिल भी जाते हैं। उन्हें देखते हुए वो कहते हैं, लुओ फैंग, वहाँ के हालात तो बहुत ज्यादा खराब होने वाले हैं, तुम इन्हें कैसे फेस करोगे? सीनियर मिंग यू के ये कहते साथ ही सीन चेंज हो जाता है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लुओ फैंग और उसकी पूरी टीम माउंटेन के अंदर आ चुकी होती है। वो लोग वहाँ पर फ्लाई करते हुए जा रहे होते हैं कि तभी वॉरियर लीशन लुओ फैंग के पास आते हुए उनसे पूछते हैं, third brother, Hiliungshan kingdom team royal family से सपोर्टेड है, तो क्या आप उनके साथ जुड़ना नहीं चाहेंगे क्योंकि वो रॉयल मेंबर्स में से हैं और साथ ही साथ वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल और डोमिनेटिंग भी है। उनकी ये बात सुनकर वो बाता भी वहां पर आ जाती है और कहती है, तो क्या हुआ, वो लोग हर चीज को कंट्रोल नहीं करते हैं। अगर आप लोग चाहें तो आप दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस में भी ज्वाइन हो सकते हैं, जैसे कि three X mountain, Beihu hall, Beilong city, black cloud association. ये चारों one of the major organisations में से एक हैं। जिस पर लीडर होंग कहते हैं, इनमें से दो ऑर्गेनाइजेशंस के साथ तो हमारा ऑलरेडी इशू चल रहा है, जैसे कि हमारे इस वर्ल्ड में आने के बाद बेहू हॉल की एक टीम ने हम पर अटैक करके हमें लूटने की कोशिश की तो हमने उनकी टीम को मार डाला, और साथ ही साथ उसमें नोलांसन क्लैन भी तो है, इस वजह से हम बेहू हॉल में तो नहीं जा सकते। लेकिन इसके अलावा हम अभी जिस पोजीशन पर हैं, इस पोजीशन में हमारे लिए दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस में ज्वाइन कर पाना डिफिकल्ट है। हालांकि इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस को पावरफुल वॉरियर्स ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन इन्हें ज्वाइन करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। हर किसी ऑर्गेनाइजेशंस की अपनी अपनी कंडीशन है। अगर हम उनकी कंडीशंस पर पूरे उतरते हैं तो हम उसमें ज्वाइन हो सकते हैं। किसी न किसी तरह करके हम उस ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर तो बन जाएंगे, लेकिन उसका इंटरनल मेंबर बनने के लिए हमें किसी इंटरनल मेंबर की रिकमेंडेशन की जरूरत होगी। उनकी इस बात पर वॉरियर लीशन उनसे कहते हैं, ओ हाँ याद आया, हुक और जिया जिनसे हम किलर अरीना में मिले थे, वो लोग भी तो बेलोंग सिटी से हैं, इस मामले में हम उनसे बात कर सकते हैं। जिस पर लीडर होंग और वॉरियर लीशन कहते हैं, हाँ हम इसके बारे में सोचते हैं। और इसी के साथ वो वहां से तेजी के साथ फ्लाई करते हुए एक शांत जगह ढूंढने लगते हैं। फिर वो लोग एक जगह पर रुककर थोड़ी देर के लिए आराम करते हैं और साथ ही साथ हुक और जिया से बात भी करते हैं।
उनकी इस कन्वर्जेशन से हमें मालूम होता है कि हुक और जिया भी यहाँ लीटिंग वर्ल्ड में आए हुए हैं। हुक लुओ फैंग से कहता है कि हमारी बेलोंग सिटी के लोग पहले ही कम हो चुके हैं, अगर आप लोग हमारी टीम में ज्वाइन होना चाहते हैं तो मैं और जिया डेफिनेटली आपको welcome करेंगे। हम अभी भी आगे बढ़ने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन अगर आप लोग हमारे साथ चलना चाहते हैं तो हम आपके साथ चलेंगे। और फिर हुक और जिया यहाँ पर लुओ फैंग को मैप दिखाते हुए कहते हैं कि ये देखो, हमें एक जगह मिल चुकी है जहाँ पर फिंगशू स्टोन है और खुशकिस्मती की बात यह है कि वहाँ पर अभी तक कोई भी टीम नहीं पहुंची। अगर तुम लोग चाहो तो हम एक साथ वहाँ पर जा सकते हैं और फेंगशू स्टोन्स की तलाश करते हुए उन्हें इकट्ठा कर सकते हैं। उनकी ये सारी बात सुनने के बाद लुओ फैंग सोचते हुए कहता है, अगर हम दोनों टीम्स मिल जाती हैं तो इससे हमारी सेफ्टी इंश्योर हो जाएगी और इसी के साथ साथ हमारी एफिशिएंसी भी बढ़ेगी। जिस पर लीडर होंग कहते हैं, ये प्लान तो अच्छा है, लेकिन हम दोनों टीम सभी इस वक्त एक दूसरे से काफ़ी दूर हैं और अगर हम लोग हुक और जिया की टीम तक पहुंचना चाहते हैं तो उसके लिए हमें रास्ते में आने वाली दूसरी टीम्स को अवॉइड करना होगा और इसी के साथ साथ हमें वहां तक पहुंचते हुए थंडर विंड्स का भी सामना करना होगा। वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि ये थंडर विंड्स वाकई में ही बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, इसकी वजह से वहाँ पर बहुत सारे वॉरियर्स मारे जा रहे थे। इसी सीन के साथ ये एपिसोड यहाँ पर खत्म हो जाता है। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या लुओ फैंग और उसकी टीम जिया और हुक की टीम तक पहुंच पाएंगे या नहीं।